आप थोड़े शेल शॉक लग रहे हो ये कॉंग्रेस पार्टी ने क्या कर दिया कैसे कर दिया अच्छा इसी के कारण नहीं है अच्छा जादा लोग आ गया ने देखे आज हम बड़ी इंपोर्टन चीज़ के बारे में आपको कहना चाहते हैं पहली बार हमने नोट किया कि चुनाओ के समय प्रधान मंत्री ने होम मिनिस्टर ने और फाइनेंस मिनिस्टर ने स्टॉक मार्केट पर टिप नहीं दी प्रधान मंत्री ने दो तीन बार चार बार देश को कहा कि स्टॉक मार्केट तेजी से आगे बढ़ने जा रही है होम मिनिस्टर ने सीधा कहा कि चार जून को स्टॉक मार्केट आसमान में जाएगी लोगों को खरीदना चाहिए और यही मैसेज फाइनांस मिनिस्टर ने दिया फर्स्ट ये आज थोड़ा हम तो ये ये क्रोनोलिजी है अमिच्छा कहते हैं बाइ शेर्ज बिफॉर फॉर्स जून उननिस में नरेंदर मोदी जी कहते हैं स्टॉक मार्केट विल ब्रेक रेकोर्ड्स ऑन जून फॉर्थ फिर अठाइस में को रिपीट करते हैं फॉर्स जून मीडिया जूटे एग्जिट पोल रिलीज करती है बीजेपी का ओफिशल जो इंटर्नल सर्वे था वो उनको 220 सीट दे रहा था तो ये इंफॉमेशन बीजेपी के लीडर्स के पास था इंटेलिजेंस एजनसीज ने 200 और 220 के बीच में सरकार को पताया था कि उनकी सीट सारी है थर्ड जून को स्टॉक मार्केट सारे रेकॉर्ड तोड़ देता है और चार जून को खटाक से स्टॉक मार्केट अंडर राउंड चला जाता है अगला स्लाइड दिखाई ज़र यह देखे 31st में मैसिव स्टॉक अक्टिविटी more than double what was there on 30th more than double what was there on 29th 28th यह anomaly देखे यह कौन लोग है यह वो लोग है जो जानते है कि कोई ना कोई घपला हो रहा है हजानो करोड रुपे यहाँ पे इन्वेस्ट हुए है foreign investors ने इन्वेस्ट किये है और उसके बाद 30 लाख करोड रुपे का loss होता है किसका loss होता है retail investors का loss होता है तो यह जो आप देख रहे हैं हिंदुस्तान की stock market की history का सबसे बड़ा scam है और इसके बारे में हम कुछ सवाल पूछना चाहते हैं पहला सवाल वाइ डिट PM and HM गिव स्पेसिफिक investment advice to the 5 करोर families investing in the stock market is it their job to give investment advice second why both interviews were given to the same media house owned by the same business group which is also under SEBI investigation for manipulating stock market third what is the connection between the BJP the fake exit pollsters and the dubious foreign investors who invested one day before the exit polls were announced and made a huge profit at the cost of 5 करोर families we demand a JPC into this we are absolutely convinced that this is a scam that this is a scam has made thousands of crores of rupees at the cost of Indian retail investors and the Prime Minister and the Home Minister have given an indication to buy and this is a criminal act so we demand today a joint parliamentary committee to investigate this Hindi में पूल देता हूँ प्रधान मंत्री ने देश की जनता को investment advice क्यों दी और 5 करोर परिवारों को जो invest करते हैं उनको प्रधान मंत्री ने Home Minister ने Stock खरीदने का आदेश क्यों दिया दूसरा दोनों interviews जो किये गए थे वो अधानी जी के जो channels हैं उनको दिये गए थे उन पर SEBI का investigation हो रहा है तो उन channels का क्या रोल है और BJP के बीच में जो fake exit pollsters है और ये जो foreign investors है इनके बीच में क्या कोई रिष्टा है और अगर रिष्टा है तो क्या है हम JPC चाहते हैं हम investigation चाहते हैं और देश इसकी सचाई जानना चाहता है धन्यवाद शुक्रिया राहूल जी साथियों अभी अभी राहूल जी ने आपको सपश्ट तरीके से chronology समझ लिया है बार बार ग्रह मंत्री कहते थे अब chronology समझ ये आज राहूल जी ने देश को chronology समझाया है इसके ओपर अगर आपके सवाल है तो एक-एक करके आप पूछेगा एक-एक करके पूछेगा जराम जराम I haven't said the chronology in English तो I'll say the chronology in English 13th May 2024 The Home Minister says Buy shares before 4th of June This is a clear indication तो राहूल गांदी ने ये जो कुछ हुआ है पिछले कुछ दिनों में मसलन चुनाव के नतीज चार तारिक से पहले कुछ इंट्रिव्यूस में प्रधार मिंत्री और ग्रियमंत्री ने कहा था कि शेर लोगों को खरीद लेने चाहिए ताक क्योंकि मार्केट उपर जाएगा और चार तारिक को जब नतीज आए तो बाजार क्रैश हुआ था उसमें राहूल गांदी और कॉंग्रेस पार्टिक मतावे 30 लाख करूर लोगों के पैसे डूबे इसके लोगों के तरफ से जेपीसी यानि जॉइन पार्लिमेंटरी कमिटी की मांग की गई ताक को इस चीज को देखें और अलग अलग सेक्शन्स को लेकर और ने कुछ आरूप लगाए है